So hello everyone, Google Cloud Arcade से रिलेटेड आप सबको बहुत सारे डाउट्स हैं और इस वीडियो में मैं ट्राई करूंगा कि आप सबके डाउट्स जितने भी हो सके उतने कवर कर दूं। और इससे इसके अलावा भी अगर आपके पास कोई डाउट बचता है तो आप कमेंट कर सकते हो या फिर मुझे डीएम कर सकते हो, ठीक है। और अगर आपने इसके लिए अभी तक रजिस्टर नहीं किया है तो जल्द से जल्द आप रजिस्टर इसके लिए कर लो, क्योंकि यहाँ पर लिमिटेड स्लॉट्स हैं और उसका जो लिंक है कि कैसे रजिस्टर करते हैं वो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो वहाँ पर से क्लिक करके आप वीडियो देखो। और रही बात स्वैग्स की, तो इस बार जो भी स्वैग्स मिलने वाले हैं वो अभी रिवील नहीं हुए हैं, लेकिन आप आइडिया लगा सकते हो कि क्या-क्या मिल सकता है। मतलब पिछले साल के स्वैग्स आप देख सकते हो कि क्या-क्या मिलता है, तो आप वहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितने पॉइंट्स पे क्या-क्या मिल सकता है, ठीक है। और उस हिसाब से आप यहाँ पर पॉइंट्स कलेक्ट कर सकते हो। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास तीन चीज़ें आती हैं, Games, Trivia Games और Skill Badges. तो ये सारे क्या होते हैं, ये तीनों ये तीनों बैजेस हैं। और बैजेस क्या होते हैं, इनको आप सर्टिफिकेट्स की तरह मान सकते हो जो कि आपके प्रोफाइल पर आते हैं जब आप इन टास्क को परफॉर्म करते हो, और उसके बाद उस हिसाब से हमको वहाँ पर पॉइंट्स मिलते हैं और उस पॉइंट्स के हिसाब से हमें स्वैग हम अपना क्लेम कर सकते हैं, ठीक है। तो Games क्या होता है, Games में क्या होता है कि हमारे पास वर्चुअल Labs होती हैं और Labs में हमें जो टास्क बोला जाता है उस टास्क को परफॉर्म करना होता है। मतलब हमारे पास सिर्फ एक टास्क, एक लैब नहीं होता, हमारे पास बहुत सारे Labs होते हैं, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास बहुत सारे Labs दिए होते हैं और उनमें से आप चाहे जितने चाहे उतने Labs वहाँ पर कंप्लीट कर सकते हो। और फिर Labs को कंप्लीट करने के बाद आपको बैजेस मिलेंगे, ठीक है। तो Games में भी आपको Labs कंप्लीट करने होंगे और Skill Badges के लिए भी आपको Labs कंप्लीट करने होंगे। और बात करते हैं अभी Trivia Games के बारे में, तो Trivia Games में क्या होता है कि जैसे कि आपके पास इंग्लिश के क्वेश्चन पेपर में क्या होता था, अनसीन पैसेज होता था, तो उसी तरह से यहाँ पर कुछ चीज़ें आपको पहले सिखाई जाएगी और उसके बाद आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और वो क्वेश्चंस किस फॉर्मेट में रहेंगे, वो क्वेश्चंस हो सकता है एमसीक्यू में रहे, ट्रू फॉल्स में रहे, ठीक है, इन चीज़ों में रहे, ठीक है। तो उसको आप कैसे सॉल्व करोगे, उसके लिए आप ऑब्वियस सी बात है आप सबको पता ही होगा, आप चैटबॉट्स का यूज़ कर सकते हो, चैट जीपीटी या फिर जेमिनाई का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो इनका यूज़ करके आप उन क्वेश्चंस का आंसर कर सकते हो। तो ये तीन चीज़ें हैं, ठीक है। तो Labs, Trivia Games और Skill Badges, इन तीनों से आपको बैजेस मिलेंगी जो कि आपके प्रोफाइल पे जाएंगी, ठीक है। और इनका ही आपको Arcade Point मिलने वाला है, ठीक है। और किस तरह से पॉइंट्स मिलेगा, किस चीज़ का कितना पॉइंट है, वो भी मैं आगे बताने वाला हूँ, ये रहा, ठीक है। तो उससे पहले हम आते हैं कि इसकी ऑफिशियल वेबसाइट कौन सी है, ठीक है। तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक मैं आपको दे दूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको वेबसाइट विजिट करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो ये रहा हमारा ऑफिशियल वेबसाइट। इसमें हमारे पास ज़्यादा चीज़ें नहीं हैं, लेकिन अगर आपको डायरेक्ट अपडेट्स चाहिए तो यहाँ पर आप ईमेल आईडी डालना है और बस सब्सक्राइब पे क्लिक करना है। तो इससे रिलेटेड जो भी आपको नेसेसरी अपडेट्स होंगे वो आपको ईमेल कर दिए जाएंगे। आगे बढ़ते हैं नीचे, यहाँ पर हमारे पास एक स्किल बैज है, skill badge of the day, चाहे तो आप इसे सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। नीचे आते हैं तो यहाँ पर कुछ और Skill Badges हैं, ठीक है।
और उसके बाद यहाँ पर कुछ पॉइंट्स के सिस्टम है जो कि मैं आपको अभी समझाने वाला हूँ इसके बाद, और फिर यहाँ पर कुछ एफ ए क्यूज़ हैं, ठीक है। तो ज़्यादा कुछ है नहीं यहाँ पर इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे, फिर भी आपको इनमें से अगर किसी चीज़ का काम हो तो मैं आपको ये लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब ये तो हो गया वेबसाइट। नेक्स्ट हमारे पास जो क्वेश्चन आता है वो है टाइमलाइन एंड Pointing System. तो आप सबको पता होगा कि ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई से ये इवेंट जो है वो स्टार्ट हो चुका है और ये ख़त्म कब होने वाला है? ये ख़त्म होने वाला है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ सितंबर तक, ठीक है। और यहाँ पर किस तरह से हमें पॉइंट्स मिलने वाले हैं, तो हमें दो तरह से यहाँ पर पॉइंट मिलने वाले हैं। एक तरीका जब यहाँ पर जुलाई ख़त्म हो रहा है तब तक चलेगा, और जो दूसरा सिस्टम है वो अगस्त से चालू हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि हमारे पास तीन चीज़ें हैं, Games, Trivia Games और Skill Badges. तो अभी हमारे पास सिर्फ Skill Badges हैं और उसके बाद जो भी Games, Trivia Games है और वो सब हमारे पास अगस्त से आना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। हर महीने यहाँ पर हमारे पास चार Games और चार Trivia Games आने वाले, मतलब अगस्त में चार Games आएंगे, चार Trivia Games आएंगे, उसी तरह से सितंबर में भी चार Games आएंगे और चार Trivia Games आएंगे। और हमारे पास जो Skill Badges है वो तो हमेशा रहने वाला है, मतलब वो अभी भी रहेगा और अगस्त सितंबर में भी रहेगा। आप चाहे तो अभी भी कितने भी Skill Badges कर सकते हो, उसका पॉइंट्स आपको मिलेगा ही मिलेगा, और अगस्त में भी जितना भी आप Skill Badges कंप्लीट करोगे उसका पॉइंट्स आपको मिलेगा ही मिलेगा, सितंबर का भी सेम। तो यहाँ पर जो Pointing System है वो, वो कुछ इस तरह से है कि आपको Games का एक पॉइंट मिलने वाला है। अगर आप एक गेम कंप्लीट करते हो तो आपको एक पॉइंट मिलेगा। आप Trivia Games अगर एक कंप्लीट करते हो तो उसमें भी आपको एक पॉइंट मिलेगा, और अगर आप दो स्किल बैज कंप्लीट करोगे तो आपको एक पॉइंट मिलने वाला है, ठीक है। अब ये स्किल बैज के साथ नाइंसाफी हो रही है, लेकिन हमारे पास क्योंकि अभी कोई गेम और Trivia गेम नहीं है, मतलब जुलाई के महीने में जितना भी ड्यूरेशन बचा हुआ है उसमें कोई गेम और Trivia गेम नहीं है, तो इस टाइम पे क्या हो रहा है, इस टाइम पे क्या हो रहा है कि आपको अब जितने भी, अगर आप एक स्किल बैज कंप्लीट करते हो तो आपको एक Arcade Point मिल जाएगा। ये कब से कब तक है? ये ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई से थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई तक, मतलब जुलाई के महीने में हमारे पास सिर्फ Skill Badges हैं, तो यहाँ पर क्या होगा, एक स्किल बैज का एक पॉइंट मिलेगा हमें, ठीक है। और उसके बाद अगस्त से क्या होने वाला है, एक Trivia गेम का एक पॉइंट, एक गेम का एक पॉइंट और दो Skill Badges का एक पॉइंट। ऐसा नहीं है कि आपको एक स्किल बैज का पॉइंट फाइव पॉइंट्स मिल जाएंगे, ठीक है, मतलब जीरो पॉइंट फाइव पॉइंट्स एक स्किल बैज का आपको नहीं मिलने वाला है। यहाँ पर आप दो स्किल बैज कंप्लीट करोगे तो ही आपको एक पॉइंट मिलने वाला है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है, यहाँ पर आपके पास दो Skill Badges हैं, एक Trivia गेम का बैज है और एक गेम का बैज है। तो इनको कंप्लीट करके हमारे पास आते हैं थ्री पॉइंट्स। ये कब से है? ये अगस्त के महीने से स्टार्ट होगा, ठीक है। लेकिन अभी हमारे पास सिर्फ Skill Badges हैं और Skill Badges को कंप्लीट कर सकते हो आप। तो ये तो था पॉइंट सिस्टम, लेकिन हमारे पास माइलस्टोन्स हैं जिससे हमें बोनस पॉइंट्स भी मिल सकते हैं। तो अगर यहाँ पर मैं क्लिक करके दिखाऊँ आपको।
तो अगर आप दो गेम कंप्लीट करते हो, दो Trivia गेम कंप्लीट करते हो, आठ स्किल बैच कंप्लीट करते हो, तो उसके बाद आपको दो बोनस पॉइंट्स मिलेंगे। तो टोटल आपके पास दस Arcade Points इस तरह से हो जाएंगे। माइलस्टोन टू में क्या है कि आप तीन Games कंप्लीट करोगे, चार Trivia Games कंप्लीट करोगे, अठारह Skill Badges कंप्लीट करोगे, तो उसके बाद आपको नौ बोनस पॉइंट्स मिल जाएंगे टोटल। तो आपके पास टोटल कितने हो जाएंगे, पच्चीस Arcade Points हो जाएंगे। उसी तरह से यहाँ पर भी आप देख सकते हो और यहाँ पर भी आप देख सकते हो। तो इस तरह से आपको बोनस पॉइंट्स भी मिल सकते हैं। How to complete labs. अब Labs किस तरह से हमें कंप्लीट करनी है, Labs कंप्लीट करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग सकता है, तो आपको जल्द से जल्द किस तरह से आप Labs कंप्लीट कर पाओगे, तो उसके लिए आप यहाँ पर जैसे देख सकते हो कि यहाँ पर हमारे पास बहुत सारी चीज़ें हैं। तो मैं, अगर मैं यहाँ पर किसी पे भी क्लिक करूँ, ठीक है, और क्लिक करने के बाद हमारे पास ये सारे Labs हैं, और अगर मैं इस लैब पे जाऊँ तो अब इस लैब को मुझे कंप्लीट करना है, तो इस लैब को मैं कैसे कंप्लीट कर सकता हूँ, यहाँ पर अगर मैं स्टार्ट लैब पे क्लिक करूँगा तो उसके बाद यहाँ पर जो भी टास्क लिखा है वो मुझे कंप्लीट करना होगा, ठीक है। उसके अलावा मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पर मैं इस लैब के नाम को कॉपी करूँगा, ठीक है, और उसको यूट्यूब में जाकर पेस्ट करूँगा और मेरे को उसका सॉल्यूशन वहाँ पर मिल जाने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने यूट्यूब पे जब इसे सर्च किया तो यहाँ पर मेरे पास बहुत सारे वीडियोस आ चुके हैं। तो आपको यहाँ पर जो लेटेस्ट वीडियो है उसे देखना है। इससे क्या होगा कि Labs जो है वो अपडेट होते रहती हैं। तो आपको क्या करना है, लेटेस्ट वीडियो को निकाल कर देखना है, तो उससे आपको पता चल जाएगा कि आपको Labs को कैसे कंप्लीट करना है। तो इस तरह से Labs को कंप्लीट करना है और जो भी ईजी Labs होती हैं उनका लिंक मैं आपको व्हाट्सएप के ग्रुप में, हमारा जो व्हाट्सएप का ग्रुप है जिसको मैंने आपको बोला था ज्वाइन करने को, उसमें मैं ईजी Labs और उसके Solutions भेजता रहूँगा ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो और आपको ईजी Labs मिलती जाएँ और उस तरह से आप Labs को कंप्लीट करते जाओ, ठीक है, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट मिल जाए। और अभी आपको ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट लेने हैं Labs के, बैजेस के। क्यों ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि अभी आपको एक स्किल बैज का एक Arcade पॉइंट मिलने वाला है, ठीक है, और फिर ये जो जुलाई खत्म हो जाएगा फिर तो आपको दो स्किल बैज का एक पॉइंट मिलेगा। तो बेटर ये है कि अभी आपके पास जितना हो सके, जितना अगर आपके पास टाइम ज़्यादा है तो आप ज़्यादा Skill Badges कंप्लीट कर सकते हो, ठीक है। तो फ्री सब्सक्रिप्शन फॉर Labs, अब यहाँ पर आपको बहुत सारी Labs ऐसी मिल जाएंगी जिसे कंप्लीट करने के लिए आपको क्रेडिट चाहिए होगा, और अगर आपके पास Labs का फ्री सब्सक्रिप्शन हो तो आपको वहाँ पर बिल्कुल भी क्रेडिट्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। मतलब बहुत सारी Labs तो बिना क्रेडिट के चल जाएंगी, लेकिन कुछ Labs के लिए आपको क्रेडिट चाहिए होगा। और क्योंकि आप मेरे फैसिलिटेटेड कोड से एनरोल किया है आपने, तो आपको इसका बेनिफिट ज़रूर मिलने वाला है। तो आपको यहाँ पर मंथली सब्सक्रिप्शन मिलने वाला है, मतलब दो महीने का तो आपको सब्सक्रिप्शन मिल ही जाएगा, ठीक है। तो वो आपको कैसे मिलेगा, उसके लिए भी एक वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसमें जो भी स्टेप्स बताया हुआ है आपको उसे फॉलो करना है, ठीक है। और साथ में आपको इस बात का ध्यान ज़रूर रखना है कि आपको जो ईमेल आपने जो जिस ईमेल से रजिस्टर किया था तो आपको इस तरह का मेल आया होगा, ठीक है।
और इस मेल को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और इसके बाद मैं आपको एक वीडियो का लिंक देकर रखूँगा डिस्क्रिप्शन में भी और व्हाट्सएप पे भी दे दूंगा कि आपको फ्री Subscription कैसे लेना है, ठीक है। तो उसे आपको फॉलो करना है, उसे फॉलो करने के बाद आपको फ्री Subscription मिल जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आगे हमारे पास ये है कि how to check Arcade Points. अब Arcade Points को किस तरह से हमें चेक करना है कि हमारे पास हमारे प्रोफाइल पे कितने Arcade Points आ चुके हैं, ठीक है, क्योंकि Arcade Points के ही हिसाब से तो हमें स्वैग्स मिलने वाले हैं। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि उससे रिलेटेड आपको ईमेल्स मिलते जाएंगे, जैसे जैसे आपके पॉइंट्स बढ़ेंगे आपको ईमेल्स आते जाएंगे। और उसके अलावा क्या कर सकते हो, तो उसके लिए आप सिंपल यहाँ पर लिख सकते हो Google Cloud Skill Boost, ठीक है, बस इतना आप लिख सकते हो। अगर आप इस इतना लिखोगे तो उसके बाद यहाँ पर आप प्रोफाइल पे जाओगे और पब्लिक प्रोफाइल पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके पास बैजेस आपको दिख जाएंगे, जो भी बैजेस आपने कंप्लीट किए होंगे वो सब आपको दिख जाएगा, ठीक है। चलो बाय।